हेलो फ्रेंड वेलकम टू आवर चैनल दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे दोस्तों कि प्रिभियस एयर में जो नर्सिंग असिस्टेंस का कैसा पेपर पुछा गया था यह हम लोग देखेंगे इस दोस्तों वीडियो को देखने से आपको यह 100 पसंड जाता है इसलिए प्रिभियस एयर को बारीकी से देखे समझे और इसको याद करें ताकि यहीं कोशन आपको पूछा जा सकता है दोस्तों इससे पहले मैं आपको एक और बात बता दोस्तों कि मैं आपको इसी चाइनल पे 50 प्रेक्टिसेट बना करके डाला हूं जो आपको प लाइक किजिए इस वीडियो को असाली से पर सके और इसका लाव उठा सके ता चलिए देखते हैं पहला कोचन क्या बोला है दोस्तो पहला क्वेशन बोला है सू शुरी zkोस्तान कोसलडाइस वाली भर्ति ही महिला थी तो सूरी रीना कोसल डाैस वाली भर्ति ही आधि तो क्या थी दोस्तो तहों जाहुद जगा दक्षणी ध्रू के लिए ख्री करने वा ले अप्छिन therefore के लिए इस्क री करने athlete पहली महिला थी अप्शन सेज़ दो करेक्ट होगा है दूसरा पुछा है कि होमी भावा पुरसकार यानिके डाक्टर होमी जाहंगीर भावा पुरसकार जो है किस लिए दिया जाता है यानिके निवन में से किस विशेस फिल्ड योगिदान के लिए दिया जाता है दोस्तों त मंडेला कि चैनल पूछा है दोस्तों हमारे सरीर की सबसे छोटी हड़ी कौन सी है तो हमारे सरीर की सबसे छोटी है यह कान की हड़ी है अप्शन एजदक रेक्ट होगा कान की हड़ी निम निमेड से डैस वर्स 2016 के लिए असोख्चक्ष बिरताब मिल गया था तो असोख्चक् और सिर्फ एंसर ही बताऊंगा ज्यादा एक्सप्रेन नहीं करूंगा क्योंकि वीडियो लम्मा हो जाएगा पचास कोशन हम लोगों को दिखना है चलिए देखते हैं छे नमद हरीट सुचकांग डैस द्वारे विक्सित किया गया है तो हरीट सुचकांग किसके द्वारे त्वारे गया हो कुछ तो निमन में से कौन साही ढ़ंग से संफिफ नई है अपते हैं 토 क्रेक्षेंड है यह जो है संचिप्त नहीं है आठवा देखिया या जो ठीक से मल नहीं खाती 확 सब्सक्राइब करेक्ट का जो ठेक से मेल नहीं खाती है बाकी सब सही है उल्लम्पिक मसाल का परतिक है तो उल्लम्पिक मसाल का परतिक क्या है दोस्तों त्या है परचीन और आधनिक खेल के बीच निरंतरता आधनिक यह परचीन खेल के बीच निरंतरता जो है उल्लम्पिक मस साल का परतीक है दस नमाद देखिए दोस्तों क्या पुछा था दस नमाद पुछा था आई-ए-ए-ए-अ-ए-ए-का पूर्ण रूप क्या है आई-ए-ए-ए-ए-का पूर्ण रूप दोस्तों यहां हो जाएगा हमारा इंटर्नेट और मॉबायल एसोसीएशन ऑफ इन्दियां की अप्शेन दोस्तों पूर्ण पूछता है मैं आपको Пол को मैं आपको क्या मैं आप को से दिया हुआ सिस्टेंज् कौन कोश्चन कितना पूछ यहां पार्ट बी में है जो आपको मैथ पूछता है मैथ 5 कोश्चन पूछता है यह लिए देखते हैं इसका एंसर दोस्तों आप इसको असानी से बना भी सकते हैं निम्न में अंस जो अन्ने 3 बराबर नहीं है तो वह कौन सा है तो आप इसको पांच है है और इसको भी देखिए दो से कड़ियेगा तो तीन बर्टे पांच यह भी हो जाएगा तो यहां आमारा गलत हो जेगा अप्शन के इसदो बोला है 18-25 का वर्ग मूल क्या होगा तो दोस्तों मैंने वर्ग मूल का भी एक वीडियो बनाकर डाल दिया होगा आप 36 द्वारा यह गहन सहीब बनाने के लिए विभाजित हो दोस्तों यहां देखिए आपके एंसर हो जाएगा च्टेरा का बढ़ा चाहिए इसके लिए तो मैं आपको वाइट बोर्ट पर वहाँ वीडियो कलास्य में बता दूंगा जहां आप मैं बोर्ट पर बढ़ाता हूं दोस्तों आप कमेंने बताए कि सारी यह कोश्चन नहीं बना ओको वह कोश्चन उसमें पूरे वीडियो में बना पॉंदन और बनाले जगा और बताएए कि इसका एंसर है उसका एंसर है मैं आपको कमेंड में ही जवाब देदूंगा कि यह सही है या गलत है चली पांच कोश्चन आपको महित का होगे आप देखें पार्ट सी आ गया तो पार्ट सी में आपको पुछता है भोग तीक्यान यदि उसके विएक दुगूर्णी हो गई है तो उसकी गती जूर्जा हो जाएगी दोस्तों नुमेरिकल पुछा है कि के एक ऑबजेक्ट की स्थिती जूर्जा है यदि उसके विएक दुगूर्णी हो जाए तो उसकी गती जूर्जा यानि कि क्या हो जाएगी दोस्तों यहा चार हो जाएगी option C is the correct होगा चार 17 पुछा है एक फुटबॉल के समान आकार की एक पथर से कम उर्था फिर से एक बार दोस्तों question नूमर 17 एक फुटबॉल की समान आकार की एक पथर से कम जरता है क्योंकि क्योंकि दोस्तों तिया हो जाएगा हमरा answer C फुटबॉल पथर की तुलना में कौम वजान है फुट वल की जो पथर के तुलना में वजन क्या होता है कम होता है इसके इसलिए उसमें जड़ता कम होती है जरत्तों पूछा है दोस्तों 10 विश यानिकी एकलार이 20 नूटन की गूत अकर्शण सक्ति के साथ usual प्रिथवी को अकर्शित करती हैmaking तो उसके बाद चांद प्रिथवी के डायाश गूत अकर्शण बालग्य साथ अकर्शित करती है तो अठाड़ा का एंसर होजेगा दोस्तो हमारा 10 के पाउर 20 नियूटन, 10 के पाउर 20 नियूटन की अप्चन सीधा क्रेक्ट होगा यदि धर्ती का व्यास दो बार उसका वर्तमान मुल्य हो जाता है और उसका द्रविमान अपर वर्तित रहता है तो प्रित्वी की सता पर किसकी बस्तु का वजन कैसे प्रभावित होगी तो दोस्तो 19 का आप एक बार अपने से पहले जीएगा और इसका एंसर देख लिए दोस्तो 19 का एंसर होजेगा आपका वजन एक चौथाई हो जाती है वजन एक चौथाई हो जाती है अप्चन बीज़ग रेक्ट होगा 19 का 20 नवर पूछाएं दोस्तो cg ग्राम पर g by g की एक आई है जी बाई जी की एक आई क्या है दोस्तो तो g by g की एक आई है 20 का आपका मीटर स्क्यार kg.m2 sq.m2 per kg, पाट D में दोस्तो पुछा है bhiologie, bhiology पुछता है दोस्तोो 15 कॉछण. 15 कॉचण bhiology का भी हम लोग यहां देखेंगे 21 का ब्यक्स नवर सुछा है दोस्तो तो व्यक्तिक कमल निम्न आंग की खराब की कारण सफेद ग्रे रंग का है तो ब्यक्ति का मल निम्न अंग की खराबी के कारण सफेद ग्रे रंग का है तो दोस्तों किस अंग के खराबी कारण ब्यक्ति का मल जो है ग्रे सफेद ग्रे Щас ठीचा करें कंग रंग का होता है यहां किस्का होजगा आपका ओप्शन ड Oliver कि लिवर के कारणा। पुछा है या भीई रख्त समूध बी समूध पैं में स्रोडी यह भी रख्त समूध बी समूध रोगे को दिया जा सकता है क्यूंकि रख्त क्यले अगले वीडियो में बता दूंगे कि इसका एंसर क्या होगा तेज़ पुछा है दोस्तों डाइपिंग में थारा मिस्टेक हो जाता है तो इसके लिए कोई बड़ा इसू नहीं है अगले वीडियो में बता दूंगे आप कमेंड में बताइएगा इसको बता जिए मैं अगले वीडियो में आपको बता दूंगा दोस्तों तो आप माले टाइपिंग में थारा मिस्टेक होता है इसलिए आपको सही से कोई कोश्चन एक दू कोश्चन इधर हो जाता है तो तो पुछ आए डेस बीस्व एड एड़स दिवस है तो 20एडस दिवस का मना जाता है तो 20व दिम दौस्टेट एक दिसमबर को मनाए जाता है। ओप्ट्वेश पैणिक रेखत Unf मुख्य का इस कौन सा है जो दूस्तों ग्रीनहस प्रभाव पैदा करता है तो आपको अजीगा नाइट्रोजन नाइट्रोजन नहीं हो दोस्तों 25 का आपको अंसर हो जरेगा नाइट्रोजन इसमें दिया है लेकिन यहां नाइट्रोजन नहीं हो गरिन अप्तव पर भाव पायदा करने वाला कॉन से एच है करवन डिक्षाइब करवन डिक्षाइब कुछाहें 26 निवन में से कौन सा एक जीवानु नहीं हे दोस्तो 26 का option d is correct होगा जो जिवानु नहीं है 27 पूझाए दोस्तो रेशम उत्पादन डेश के साथ जूरा हुआ है तो रेशम उत्पादन किसे साथ जूरा हुआ है दोस्तो तो रेशाम पादन जो है दोस्तो आपका जूर्य हुआ है रिभिंग औफ फ्रावन यानिके रिभिंग औफ फ्रावन 28 पुचा है कि उम्रं तक एक बच्चे के लिए दिया जाता है तो पुल्यों बुंदे किस उंब तक एक बच्चे को दिया जाता है तो यह तो बच्चा बच्चा जानता है तो पुल्यों बच्चा जानता है किस उंब तक बच्चों को दिया जाता है तो यह पांच साल तक के बच्चों को पिलाया जाता है 29 सरीर के किस अंग में अमोनियाइ यूडिया के रिषिस कि आनग में दोस्त dites ‑‑ यह हो जैगा हमा रा सि यहांग लिबहर सरीर के लिए 25 द आ depressed by किस अध्यान किया जाता है वैष्पी में उतको उतको जीवित blank कर लिए उस्ता को जीवित शरीर के लिए किया जाता है 31 पूझा है तो अच्छा कि सबसे बाहरी प्रत को क्या कहते हैं दोस्तों अच्छा कि सबसे में बिटेमिन ब सब्से बितामिन बटू में आज खमीर में सब्सेद के लिए ईसी जी डेस का पता लगाने के लिए के जाता है इसी जो है या दिल की दौरा का पता लगाने के लिए कि जाता है यानिकि धरकन की पता लगाने के लिए इसे जी का प्रियोग यानिकि दिल का 24 पुछाएं दोस्तो रक्त समूह कीखोज डस की रक्त समूह की खोज किस ने किया था लेंड इस्टीनर ने रक्त समूह की खोज किया था लेंड इस्टीनर या बिलियम हरवे दोस्तों देख लिज़ेंगे लेंड इस्टीनर या बिलियम हरवे ने आपका रक्त समूग का खोज गये था आप बताएगा मैं आपको यह सब्सक्राइब कोशन आप दोनों में से बताएगे कौन सा आपका एंसर सही होगा कमेंट में टाला और चावीज सिधान्त डइस का काम करते हैं टाला और चावीज सिधान्त किसका काम करता है दोस्तों तिया होजेगा आपका 35 का 36 पूछा है दोस्तों नियून में से कौन सी व्यक्त प्यक्त एक एक इलेक्ट्ष। ये लेक्त्रों के बारे में गलत है दोस्तों पुछा दिशाटिस नाम निवन में से कौन सी व्यक्त व्यक्त ब्याद ये लेक्ट्रों फिंग लिंग के बारे में गलत है दोस्तों यहां 36 का होजेगा हमारा एंसर C यानकि एक अभिकर्मक जो एक अनु में एक वीधुत काम साइट पर हमला करता है कुछा है और बेन्जीन की सुल्फूनेस में में शक्रिया है तो निवन में से कौन सी प्रजातियां बेंजीन की सुल्फूनेस में सल्फोनेशन में सक्रिये है तो 37 का आपका एंसर हुझेगा दूस्तो असो टू यानिक सल्फोडाई अक्साइड और तिस पुचा है कार्बनिक अनुव में एक 100 सनियोजक बंधन के हिट्रोली टिक विखंडन डैस देता है तो कार्बनिक अनुव में एक 100 सनियोजक बंधन में हिट्रोली टिक विखंडन डैस देता है तो क्या देता है दोस्तो तो 38 का आपका एंसर हुझेगा बी यानिकी संबंध और आयनों का संबंध और आयनों का उन 40 दिया है एक अनुव में अनुनाद समर्चिना नहीं है तो एक अनु में अनुनाद समर्चिना नहीं है किसका अनुनाद समर्चिना नहीं है दोस्तो तो उन 40 का आपका एंसर हुझेगा अप्शन डी यानिकी समान संबंध चालिजपी दोस्तों टॉटो मेरी तोटो मेरीज्म द्वारा दिखाया नहीं है तोटो मेरीज्म नहीं दिखाया दोस्तों तो तालिष का आफ का इंसर उचेगा CH3CN, C3CN, option D is the correct होगा, एक प्रीज पूचल है, एक प्यूटेन की सबसे इस्थिर रचिना है दोस्तों, तो एक तालिष का आफ नसे ंसर उचेगा काडी यहारा की कॉंपीत बिरोधी कॉंपीत बिरोधी एसलिन के विरोधी दस्तक चरित के अलावात सुधार के जा सकता है गैसलीन के बिरोधी दस्तक चरीतर के अलावाँ डैस द्वारा सुधार किया जा सकता है तब 42 का अप्शन हो जेगा आपका सी यानिकी सीशा द्वारा यानिकी लेड थर्पी द्वारा 43 पुछाई दोस्तो फैलाने वाली सुर्य की रोषनी की उपस्थिती में क्लोरीन के साथ आइसोब्यूटेन का इलाज करते समय प्राप्त डैस मुख्य उत्पादक प्राप्त होता है तो क्या प्राप्त होता है तो क्या प्राप्त होता है दोस्तो 43 का आपका हो जाएगा आप्शन C यानिकी टॉट ब्यूटिल क्लोराइड टॉट ब्यूटिल क्लोराइड ऑप्शन C दे क्रेक चोबालेश पुछा है ओ एक्सलीन का रियाक्टिव जोन लीसिस डैस देता है तो ओ आक्सलीन का रियाक्टिव जोन लीसिस डैस देता है तो 44 का आपका एंसर हो जेगा उपर की सभी यानिकी A B और C यानिकी ये सभी सब्!!!!!!!! 45 पूछा है एक ही कक्षियो क्रहन करने वाले दो इलेक्टन डैस द्वारा अलाग क्याना गजा सकता है किसके द्वारा अलाग किया जाता है कि दोस्तो living का आपका हो जगा अप्शन B, क्वांटम नमबर स्पीन द्वारा, क्वांटम नमबर स्पीन यानिक अप्शन B is the correct हुआ अब आलेक्ष पुछाए, छे आलेक्ष पुछाए दोस्तों, CAC2 के साथ इल्ए नाइट्रोजन की प्रतिकिरिया के परिमान सोरोप डाय सुपध प्राप्थ होता है है, CAC2 के द्वारा भी इनकि CAC2 के साथ नाइट्रोजन की प्रतिकिरिया के परिमान सोरो डाय सुत पार्ड राप्थ होता है तो 46 का नियूक्लिय ओ फीलिक होता है एक नियूक्लिय यो खि फिलिक अभी कर्मा के पास डाय으 जरूरोण। होता है एक निव के लिए एक निव के लिए यो फिलिक अभी कर्मा के पास डाइस जरूरी है तो क्या जरूरी है दोस्तों त्यां 47 का इंसर होजेगा पूरी ओक्टेट पूरी ओक्टेट और अकेला इलेक्ट्वान के साथ एक प्रजाती अर्तालिस पूछा है दोस्तों निव्न में से कौन सी परजाती पहरा ग्रेटिक प्रकृतिक है तो अर्तालिस का होजेगा आपका मुक्त मूलक यानिक अप्सान यह दर करेक्ट होगा मुक्त मूलक उन्चास पुछा है दोस्तों निम्ण में से कौन सी एसीड आप सबसे मजबूत होने के उमीद करते हैं तो निम्ण में से कौन सी एसीड है जो आप सबसे मजबूत होने के उमीद करते हैं तो उन्चास का होगा 50 पुछा है दोस्तों दिये गए एसीड के लिए कौन सा सही विवरान है तो 50 का अशर जेगा यह जो है फोस्फीन एसीड होता है जबकि फासफोनिक एसीड होता है दोस्तों देखिए इस वीडियो में कि थोड़ा टाइपिंग जो है छोटा छोटा हो गया है जिसके काल्म पढ़ने में थोड़ा दीका थोड़ा इसको आप असाने से पढ़िएगा देखिएगा समझेगा तो आपको 100% समझ में आएगा दोस्तों एक बार में अगर नहीं समझ में आए तो आप इसको दो बार भी देख लिजिए ताकि आपको 100% समझ में आजए और दोस्तों इस वीडियो को सेर करना बिल्कुल ना भूलिए आपने दोस्तों क्योंकि यह कोश्चन होई है जो आपको प्रिभे सेर में कोश्चन पूछा ग कि यह कोश्चन प्रिफ दोस्तों क्योंकि यह कोश्चन इवडियो डिल्कुल